हेलो नमस्ते, स्वागत है आपका Ragini patel kitchen में। तो मैं लेकर आई हूँ आपके लिए मोमोज रेसिपी। तो चलिए शुरू करते हैं। अब मैंने लिए हैं मीडियम साइज़ के एक Patta Govi. मैंने ऊपरे वाले हिस्से को हटा दिया है। अब मैं इसे कट कर लूँगी। मुझे इसे रफली कट करना है क्योंकि चॉपिंग मशीन में चॉप करेंगे, तो रफली कट कर रही हूँ मैं। Patta Govi काटते वक्त हम ध्यान रखेंगे कि कहीं इसमें ख़राब तो नहीं है। तो जब मैं काट रही थी पत्ते गोभी को तो साइड में थोड़े से ख़राब मिले थे मुझे, तो मैंने उसे काट के अलग कर दिया है। अब मैं सारे पत्ते गोभी को रफली कट कर लूँगी। तो मैंने, मैं कट कर रही हूँ। ये मोमोज रेसिपी इसलिए ख़ास है क्योंकि मैंने इसमें यूज किया है Mixed Ata, जिसमें है ज्वार, बाजरा, जौ और गेहूँ। ये हेल्थ के लिए काफ़ी अच्छा होता है। मोमोज रेसिपीज़ तो आपने बहुत देखे होंगे, लेकिन मेरे कुछ छोटे-छोटे यूनिक ट्रिक्स होते हैं जिसकी वजह से मुझे बनाने में अच्छा लगता है और मुझे शेयर करने में भी बहुत अच्छा लगता है। मैं चाहती हूँ कि आप लोग भी हेल्थ का केयर करें और हेल्दी खाना खाएं। तो अब मैंने लिए हैं दो गाजर और मैं इसे दोनों साइड से कट कर लूँगी। Patta Govi के अकॉर्डिंग गाजर थोड़ा कम लें, इससे इसका मिक्सचर और अच्छा होगा। आपको कोई और वेजिटेबल पसंद है तो आप उसमें यूज़ करें। मैंने Patta Govi, गाजर इसमें यूज किया है और Dhaniya patta ये सब भी यूज किया है। हमें अब गाजर को पील करना है, तो ये पीलर से मैं पील कर रही हूँ। उसके बाद हम सारे सब्जियों को वॉश कर लेंगे पानी में। तो ये देखिए, हमें लेना है Dhaniya patta, Mirch, लहसुन और एक इंच Adarak. तो चलिए अब हम इसे चॉप करते हैं। तो मैंने एक चॉपर जार लिया है और उसमें सारे सब्जियों को ट्रांसफ़र करेंगे और उसके बाद से चॉप करेंगे इसे। डियर ऑल, अगर आप चॉपर मशीन में चॉपिंग नहीं करना चाहते हैं तो आप इसे छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लें, एकदम बारीक, और तब बनाएं। तो देखिए हमें इतना ही चॉप करना है, इससे ज़्यादा चॉप नहीं करेंगे, नहीं तो ये बहुत ही वो पेस्ट टाइप बन जाएंगे। और अब हम निकाल लेंगे इसे एक बर्तन में और इसी तरीके से सारे सब्जियों को चॉप करना है हमें। तो मैंने कर लिया है सारे सब्जियों को चॉप और फिर हम चलेंगे नेक्स्ट प्रोसेस में। हमें लेना है एक पैन और उसमें डालेंगे थोड़ी सी तेल और सारे सब्जियों को हम उसमें डालेंगे।
फ्लेम हमें रखना है मीडियम टू हाई और इसे करीब चार से पाँच मिनट तक भूनेंगे, ज़्यादा नहीं भूनना है हमें। तो ये मैं भून रही हूँ उसको। और अब हम डाल देंगे इसमें क्रश करके थोड़ा सा अदरक, जो अदरक हमने दिखाए थे आपको, एक इंच के करीब अदरक हमें क्रश कर देनी है। उसके बाद हम डाल देंगे इसमें Dhaniya patta और फिर हम इसे चला लेंगे और चलाने के बाद हम निकाल लेंगे इसे उसी बर्तन में या किसी और बर्तन में आप निकाल लें। अब चलते हैं हम नेक्स्ट प्रोसेस में। मैंने ये Mixed Ata पहले से गूँथ रखा है गर्म पानी में और इसे मैंने एक टिफ़िन में बंद करके रखा हुआ था। तो ये मोमोज़ बनाने के लिए बिल्कुल परफेक्ट है। और हम अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। हमने जो सब्ज़ी भून रखी थी उसमें अब हमें डालने हैं नमक, तो स्वाद अनुसार नमक डाल दें। और ये ठंडा होने पे नमक डालें क्योंकि इसमें मॉइस्चर नहीं आएंगे और आपको स्टफिंग में दिक्कतें नहीं आएंगी। स्टफिंग के लिए अब सारे कुछ रेडी हैं, तो चलिए हम स्टफिंग शुरू करते हैं। तो मैंने कुछ पूरियाँ बेल रखी हैं और अब हम लेंगे एक बाउल में पानी और पूरियों के साइड में हम लगा देंगे, इससे चिपकने में आसानी रहेगा। तो अब मैं ये स्टफिंग आइटम डाल रही हूँ और देखिए मैं कैसे इसको फोल्ड कर रही हूँ। तो ऐसे आप फोल्ड करें, ये बहुत ही आसान है, इसीलिए मैंने स्लो फोल्ड करके दिखाया है आपको। ये बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है। तो आप इन सबको फोल्ड कर लें और लास्ट में जो बचे वो एक दूसरे में चिपका दें। तो बस रेडी है ये आपका मोमो। इसी तरीके से मैंने सारे फोल्ड कर लिए हैं। तो देखिए देखने में कितना सुंदर लग रहा है, बिल्कुल मार्केट की तरह। तो आप मेरे रेसिपीज़ को ज़रूर फॉलो करें, आपको बिल्कुल भी दिक्कतें नहीं आएगी कुक करने में। तो मैंने ले लिया है एक स्टीमर और मैं इसमें लगा रही हूँ घी। आप इसमें घी, ऑयल कुछ भी लगा सकते हैं। इससे ये होगा कि मोमो इसमें चिपकेंगे नहीं, एकदम जब आप पकने के बाद निकालेंगे तो फ्रेश निकलेंगे और देखने में बिल्कुल मार्केट की तरह दिखेंगे। तो देखिए मैं चारों तरफ बहुत अच्छे से लगा रही हूँ। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल बटन ज़रूर प्रेस करें। तो अब मैं मोमो को एक एक करके रखूँगी स्टीमर में और फ्लेम हाई कर दिया है मैंने। देख लिया कि पानी सही है या नहीं है। ज़्यादा पानी आप ना रखें उसमें, ज़्यादा पानी रखने से ये होगा कि मोमो उसमें चिपक जाएंगे और जब आप उन्हें निकालेंगे तो वो टूट जाएंगे, वो सही नहीं निकलेंगे, चाहे आप किसी भी आटे से मोमो बना लें। तो हमने इसलिए पानी चेक किया है। तो आप पानी मेजर करके ही डालें, हाई फ्लेम पे रखें। और ये मेरे सारे मोमोज़ लगभग रख दिए हैं मैंने एकदम सही से और इसको कवर कर दूंगी। करीब 10 से 15 मिनट तक पकाना है हमें। तो देखिए ये पक गए हैं अब।
तो इसी तरह Ragini patel kitchen के साथ आप बनाते रहें, खाते रहें और प्यार से मुस्कुराते रहें, क्योंकि मुस्कुराहट ही है आपकी पहचान। तो अब मैं लूँगी एक प्लेट और उसमें निकालने हमें बारी बारी से मोमोज। अच्छे से निकालें ताकि ये टूटे ना। तो अब ये रेडी है। देखिए कितने अच्छे बने हैं ये मोमोज़, बिल्कुल सॉफ्ट और अच्छे एंड हेल्दी। तो इसके चटनी के साथ सर्व कीजिए और धन्यवाद।